हाय एवरीवन, मैं हूं Dhananjay. पिछले महीने के 5 मई को नीट के एग्जाम होते हैं और जब से ये एग्जाम होते हैं तब से हमारे सामने बहुत सारे ऐसे इन्फॉर्मेशन आए जिसको पढ़ने के बाद कोई भी ये कह सकता था कि जिस तरीके से इस साल नीट पेपर को कराया गया कहीं ना कहीं दाल में कुछ काला है। लेकिन सबसे अजीब बात तब लगती है जब हमारे देश के एजुकेशन मिनिस्टर या National Testing Agency जो इस एग्जाम को कंडक्ट करवाते हैं वो इस बात को मानने को तैयार ही नहीं थे कि इस एग्जाम को करवाने में कहीं ना कहीं कुछ ना कुछ लापरवाही हुई है। इसी बीच अगर Supreme Court ऑफ इंडिया का एंट्री नहीं होता तो हम बहुत ही दावे के साथ ये कह सकते हैं कि ना ही तो गवर्नमेंट ऑफ इंडिया, खास करके हमारे एजुकेशन मिनिस्टर और साथ में NTA कभी भी ये नहीं मानते कि इस एग्जाम में किसी भी तरीके से कोई धांधली हुआ है। लेकिन बीते रोज यानी कि 18 जून को Supreme Court ऑफ इंडिया बहुत ही कड़े शब्दों में NTA और गवर्नमेंट ऑफ इंडिया को फटकार लगाते हैं। जिस तरीके से Supreme Court ऑफ इंडिया के द्वारा कहा गया है कि अगर 0.001% भी अगर कहीं से negligence हुआ है तो उस negligence को हमें एड्रेस करना चाहिए और उसे बहुत ही इफेक्टिव तरीके से उसे हैंडल करना चाहिए। ये एग्जैक्ट शब्द का इस्तेमाल किया गया था Supreme Court ऑफ इंडिया के द्वारा सेंटर और NTA के लिए। इस चीज को अगर आप बहुत ही प्रैक्टिकल तौर पे भी देखेंगे तो आपको समझ में आएगा कि जिस तरीके से बीते कुछ सालों में आबादी बढ़ी है और आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस या जिस तरीके से टेक्नोलॉजी बढ़ा है, जो रिसोर्सेस है या जो एम्प्लॉयमेंट है वो ऑलरेडी घटता हुआ जा रहा। इस बीच में अगर किसी भी तरीके से कहीं पे कोई क्वेश्चन पेपर स्कैम होता है या एग्जाम टाइम पे नहीं होता है तो जो लोअर मिडिल क्लास और मिडिल क्लास फैमिली होते हैं सबसे अधिक जो बर्डन होता है वो उन्हीं लोगों पे होता है। अब नॉर्मली क्या होता है कि अगर आप सरकार से सवाल पूछते हैं, जब मैं सरकार कह रहा हूं तो मैं कोई प्रेजेंट गवर्नमेंट की बात सिर्फ नहीं कर रहा हूं, स्टेट या सेंटर में दोनों की बातें कर रहा हूं। और ऑलमोस्ट ये एक यूनिवर्सल फैक्ट बन गया है कि अगर आप किसी भी तरीके से सरकार को क्वेश्चन करते हैं तो आपको ये मान लिया जाता है कि आप ऑपोजिशन पार्टी के हैं। जिस तरीके से ये लिटिगेशन फाइल किया गया है Supreme Court ऑफ इंडिया में, जस्टिस सर एग्जैक्टली कहते हैं कि इस चीज को आप किसी भी तरीके से नेगेटिव तरीके से ना लें, बल्कि इसको पॉजिटिव तरीके से ले और जो भी एलिगेशन लगे हैं NTA के ऊपर या सेंटर के ऊपर, उस एलिगेशन को बहुत ही स्ट्रॉन्ग तरीके से डील करना चाहिए। क्योंकि ये मामला अभी भी कोर्ट में है, इसलिए बहुत ही खुले शब्दों में ये कहना कि इस पेपर में स्कैम हुआ था ये थोड़ा सा गलत होगा। लेकिन उसके बावजूद आप इस चीज से इनकार नहीं कर सकते हैं कि जिस तरीके से प्रूफ या एविडेंसेस सामने आ रहे हैं उसको देख के या उसको पढ़ के कोई भी कह सकता है कि इस साल के नीट के पेपर में डेफिनेटली कहीं ना कहीं बहुत बड़े पैमाने पर धांधली किया गया है। इस मामले को Supreme Court ऑफ इंडिया में दो जजेस के बेंच देख रहे हैं, जहां पे जस्टिस भाटी सर का यह कहना था कि आप सोचिए कि अगर कोई भी एक आदमी जो गलत तरीके से डॉक्टर बन के आता है उसका क्या इंपैक्ट पड़ेगा। ध्यान रखिएगा, ये एग्जैक्टली शब्द इस्तेमाल किए गए हैं, जस्टिस भाटी सर के द्वारा, जो कि दो जजेस में से एक जज हैं। और उसके बाद जस्टिस सर ये भी एड्रेस करते हैं कि जिस तरीके से कैंडिडेट के ऊपर प्रेशर होता है एग्जाम को देने के लिए और जिस हिसाब से गार्जियन के ऊपर प्रेशर होता है या ओवरऑल प्रिपरेशन में जो खर्च होता है, हमें उन सारे चीज़ों को ध्यान में रखना चाहिए और हमें समझना चाहिए कि, कि, कि एक एस्पिरेंट कितने प्रेशर से गुजरता है और जब वो एग्जाम देने जाता है तो उसे मालूम पड़ता है कि क्वेश्चन पेपर लीक हो गया या एग्जाम में किसी तरीके का धांधली किया गया है। किसी भी एग्जाम में अगर लगभग 25 लाख कैंडिडेट्स अगर बैठते हैं एग्जाम देने के लिए और उस एग्जाम को लेके अगर किसी भी तरीके से कोई संदेह होता है तो कहीं ना कहीं ये सरकार की जिम्मेदारी बनती है कि उस संदेह को जल्द से जल्द खत्म किया जाए। लेकिन वहीं पे अगर बात किया जाए जिस तरीके से इनिशियल टाइम में धर्मेंद्र प्रधान यानी कि जो हमारे एजुकेशन मिनिस्टर है उनके स्टेटमेंट्स आ रहे थे, वो ये मानने को तैयार नहीं थे कि कहीं ना कहीं कुछ ना कुछ गलतियां हुई है। लेकिन जब ऑलमोस्ट बहुत सारे ऐसे न्यूज आने शुरू हो गए जहां पे ये मालूम पड़ रहा कि धांधलियां तो हुई है, गलतियां तो हुई है, चाहे वो जानबूझ के हो या अनजाने में हो, उसके बाद जाके उनका स्टेटमेंट आता है कि अगर किसी भी तरीके से कुछ हुआ या कोई भी ऐसे एविडेंसेस मिलते हैं तो जो NTA के ऑफिशियल्स हैं उनको बख्शा नहीं जाएगा। हालांकि ये स्टेटमेंट सुन के अपने आप में काफी अच्छा लगता है, लेकिन ये स्टेटमेंट बहुत ही लेट में आया, जो कि किसी भी तरीके से एक एजुकेशन मिनिस्टर से ये उम्मीद नहीं किया जाता है। चाहे गुजरात हो गया या बिहार हो गया, अगर आप सिर्फ इसी आर्टिकल को पढ़ेंगे तो आपको मालूम पड़ता है कि गोधरा में एक स्कूल था जहां पे जो कैंडिडेट्स एग्जाम अपीयर कर रहे थे और जिनके गार्जियन ने पैसे दिए थे उनको ये कहा गया था कि जिस क्वेश्चन का आंसर आपको नहीं आएगा आप उसको छोड़ दें और बाद में टीचर उसको फिल कर देगा। तो ऐसा नहीं है कि सिर्फ एक स्टेट से ये सब न्यूज आ रहे हैं जहां पे ये बताया जा रहा है कि नीट के पेपर में स्कैम हुआ है। उसके बाद जिस तरीके से नीट पेपर का एग्जाम हुआ था उसके बाद से ही बिहार में बहुत ही बड़े पैमाने पे ये चर्चा होना शुरू हो गया था कि नीट में कि नीट के क्वेश्चंस लीक हुए थे। और एग्जैक्टली आप आज का आर्टिकल देख सकते हैं जहां पे पटना पुलिस का ये कहना है कि किसी मंत्री जी का इस पेपर लीक में कनेक्शन है। तो कहीं ना कहीं इतने बड़े जब पैमाने पे स्कैम होता है या क्वेश्चन पेपर लीक होता है तो ये मान पाना अपने आप में मुश्किल है कि इस ये बिना सरकार के मर्जी के हो सकता है। और उसके बाद अगर आप इसी आर्टिकल को थोड़ा सा स्क्रॉल डाउन करेंगे और पढ़ेंगे तो आपको मालूम पड़ेगा कि पटना पुलिस ने एक कैंडिडेट को इंटरोगेट किया, जिसके बाद ये मालूम पड़ा कि उस इंटरोगेशन में वो लड़का ये एडमिट करता है कि उनको एक दिन पहले ही क्वेश्चंस के आंसर मिल गए थे। तो हमारे पास ऐसे बहुत सारे एविडेंसेस हैं जिसको देख के हम ये कह सकते हैं कि इस साल का जो नीट पेपर है वो डेफिनेटली लीक तो हुआ है, क्योंकि ये मामला अभी भी सब जुडिस है, इसलिए ये देखना काफी इंटरेस्टिंग होगा कि कितने बड़े पैमाने पे इस स्कैम को अंजाम दिया गया है। उसके बाद I am sure जितने लोग भी एग्जाम देते हैं उनको पता है कि कभी भी किसी भी कॉम्पिटेटिव एग्जाम में फुल मार्क्स स्कोर करना ऑलमोस्ट इम्पॉसिबल होता है, लेकिन जिस तरीके से 720 में से 720 नंबर लाए गए हैं इस साल के एग्जाम में, ये अपने आप में काफी कंट्रोवर्शियल है। और साथ में जिस डेट में इस नीट पेपर के जो रिजल्ट है उसको रिलीज किया गया, ये भी अपने आप में काफ़ी कंट्रोवर्शियल है। कहने का मतलब है कि जून चार तारीख को लोकसभा चुनाव के रिजल्ट आने थे और एग्जैक्टली उसी दिन NTA ने इस रिजल्ट को भी पब्लिश किया। तो कहीं ना कहीं सवाल बहुत सारे हैं और जो सवाल है उसमें दम भी है, लेकिन जिस तरीके से NTA और सरकार का रवैया है ये कहीं ना कहीं थोड़ा सस्पिशियस तो है। लेकिन जिस तरीके से Supreme Court ऑफ इंडिया ने गवर्नमेंट ऑफ इंडिया को निर्देश दिए हैं कि आपको बहुत ही इफेक्टिव तरीके से जो भी र्यूमर्स हैं उसको खत्म करने के लिए काम करना चाहिए, अपने आप में काफी अच्छी बात। I hope that you like the video. अगर फिर भी मुझसे कहीं कोई कमी या कहीं कोई गलती हो गई तो मैं माफी चाहूंगा। मैं चाहूंगा कि आप मुझे ईमेल करके बताएं। See you in the next video. Have a wonderful day. Thank you, take care, good bye.